हेलो दोस्तों, क्या आप लोग जानते हैं कि टाटा ग्रुप की एक और न्यू कंपनी अपना आईपीओ लेकर आ रही है? तो आज इस वीडियो में हम कंपनी के बिजनेस मॉडल, कंपनी के आईपीओ Details एंड Financials तीनों को कवर अप करेंगे। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा, एंड तक ज़रूर देख लेना क्योंकि इन्वेस्टिंग में हाफ नॉलेज हमेशा डेंजरस होती है। अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बेसिकली जिस कंपनी की मैं बात कर रही थी वो है टाटा स्काई, जिसको रीब्रांड करके नाम दिया गया है Tata Play का। बेसिकली दो हज़ार चार में इस कंपनी का जॉइंट वेंचर हुआ था, जिसमें टाटा सन्स इस कंपनी का सेवेंटी परसेंट का स्टेक ओन कर रही थी। बट अभी रिसेंट ही thirty first March twenty twenty two को ये पता चला है कि टाटा सन्स इस कंपनी का forty one point four nine percent stake own कर रही है, नेटवर्क डिजिटल डिस्ट्रीब्यूशन बीस परसेंट का, बैटरी इन्वेस्टमेंट प्राइवेट लिमिटेड दस परसेंट का और Omega F I I investment private limited इस कंपनी का सेवन पॉइंट एट परसेंट का स्टेक ओन कर रही है। बेसिकली पहले ये कंपनी डी टी एच की सर्विसेज प्रोवाइड करती थी, जिसका मतलब ये होता है डायरेक्ट टू होम, मतलब कि हमें एंटीना और सेटअप बॉक्स के थ्रू, ब्रॉडकास्ट सैटेलाइट के थ्रू अलग अलग चैनल्स दिखाए जाते थे। बट अभी कंपनी ने डिसाइड किया है कि वो सिर्फ डी टी एच तक फोकस नहीं करेगी, उसके साथ साथ हमें ब्रॉडबैंड एंड ओ टी टी की ऑफरिंग्स प्रोवाइड करेगी। बेसिकली ये बताया जा रहा है कि ओ टी टी में हमें थर्टीन पैक्स प्रोवाइड किए जाएंगे, जिसके अंडर आ जाते हैं Amazon Prime Video, Disney plus Hotstar, Netflix and so on. Basically क्या आप लोग जानते हैं कि डी टी एच सेगमेंट में ऑलरेडी कंपनी के पास thirty three point thirty seven percent का मार्केट शेयर है, जिसमें कंपनी के सब्सक्राइबर्स sixty six point nine million है। इनफैक्ट क्या आप लोग ये भी जानते हैं कि Tata Play ऐप के लॉन्च होते ही कंपनी के पास बाईस मिलियन सब्सक्राइबर्स और ज़्यादा इंक्रीज हो गई। तो ये है कंपनी का सिंपल सा बिजनेस मॉडल। अब हम जानते हैं कंपनी की आईपीओ Details. तो बेसिकली ये बताया जा रहा है कि कंपनी आईपीओ के थ्रू तीन सौ से लेकर चार सौ मिलियन डॉलर का फंड रेज करेगी। ये आईपीओ इस मंथ के एंड तक आ सकता है। फर्दर हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कि प्राइस बैंड कितना होगा और एग्जैक्ट आईपीओ कब तक आ सकता है। अभी अप्रॉक्सीमेशंस मैंने आपको बताई है। तो ये है कंपनी के सिंपल सी आईपीओ Details. अब हम जानते हैं कंपनी के फाइनेंशियल पोजीशन। उससे पहले यदि अभी तक आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है, इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम जानते हैं कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन। तो बेसिकली सबसे पहले हम रेवेन्यू से स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक का डेटा लिया है, जिसमें कंपनी फोर सेगमेंट से रेवेन्यू अर्न करती है: broadband, business intelligence platform offers, subscription services and activation and installment. Basically पहले दो सेगमेंट्स के केस में कंपनी का रेवेन्यू इंक्रीज हुआ है और लास्ट दो सेगमेंट्स के केस में डिक्रीज हुआ है। अब हम जानते हैं कंपनी का ऑपरेटिंग इबिटा। इबिटा का मतलब ये होता है कि कंपनी कितनी अर्निंग कर रही है टैक्स और डेप्रिसिएशन से पहले, जो कि डी टी एच के सेगमेंट में इंक्रीज हुआ है।
अब हम जानते हैं थर्ड, ऑपरेटिंग प्रॉफिट। तो बेसिकली ट्वेंटी ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक कंपनी ने प्रॉफिट रिकॉर्ड करने के बजाय लॉस रिकॉर्ड किया है ब्रॉडबैंड बिजनेस में। ऐसा इसीलिए हुआ क्योंकि जब आप एक्सपेंसेस को देखोगे तो कंपनी के एक्सपेंसेस काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हुए हैं। Company mainly D T H, broadband, employee benefit और एड्स के ऊपर ज़्यादा एक्सपेंडिचर कर रही है। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि कंपनी सिर्फ डी टी एच तक फोकस नहीं करना चाहती, उसके साथ साथ ब्रॉडबैंड के ऊपर और ओ टी टी ऑफरिंग्स के ऊपर भी फोकस कर रही है। तो इसलिए कंपनी के एक्सपेंसेस अभी कुछ हद तक इंक्रीज हुए हैं। तो ये है कंपनी की सिंपल सी फाइनेंशियल पोजीशन। आज इस वीडियो में इतना ही। और वीडियो को एंड करने से पहले यदि आप आने वाले आईपीओज में अपनी अलॉटमेंट के चांसेस को इंक्रीज करना चाहते हो तो उस वीडियो को लेफ्ट साइड पे क्लिक करके चेकआउट कर लेना। Till then thank you, bye bye.